हेलो बच्चों, अब हम देखेंगे समपृष्ठरज्जु प्राणी संघ। इन प्राणियों के शरीर को आधार देने वाला पृष्ठरज्जु होता है। सभी पृष्ठरज्जु प्राणी को इस एक ही संघ में समाविष्ट किया गया है। पृष्ठरज्जु प्राणी संघ का तीन उपसंघ में वर्गीकरण किया गया है। पृष्ठरज्जु प्राणी संघ के महत्वपूर्ण लक्षण निम्न प्रकार से हैं। विकास अवस्था के दौरान किसी न किसी अवस्था में शरीर में मेरुदंड पाया जाता है। विकास के दौरान किसी न किसी अवस्था में ग्रसनी क्लोम छिद्र पाए जाते हैं। मेरुरज्जु एक ही होकर पृष्ठतल पर और नलिका जैसा खोखला होता है। हृदय शरीर के अधर तल में पाया जाता है। अब हम पहला उपसंघ देखेंगे, पुच्छ समपृष्ठरज्जु प्राणी या कंचुक युक्त बाह्य कवचधारी प्राणी। ये प्राणी समुद्रवासी होते हैं। इनका शरीर कंचुक इस चर्म जैसे आवरण से आच्छादित होता है। इनकी इल्लियाँ स्वतंत्र रूप में तैरती हैं और उनके केवल पूंछ वाले भाग में ही पृष्ठरज्जु होता है, इसलिए इन्हें पुच्छ समपृष्ठरज्जु प्राणी कहते हैं। सागर तल में स्थित होने के बाद इल्लियों का रूपांतरण स्थानबद्ध प्रौढ़ अवस्था में होता है। ये प्राणी सामान्यतः उभयलिंगी होते हैं। उदाहरण हर्डमानिया, डोलिओलम इत्यादि। अगला है शीर्ष समपृष्ठरज्जु प्राणी। ये छोटी मछलियों के आकार जैसे सागर निवासी प्राणी हैं। इनमें पृष्ठरज्जु संपूर्ण शरीर के लंबाई इतना होता है। ग्रसनी बड़ी होकर इसमें क्लोम छिद्र होते हैं। ये प्राणी एकलिंगी होते हैं। उदाहरण है ऑम्फिऑक्सस। तीसरा उपसंघ शीर्ष पृष्ठरज्जु प्राणी। इन प्राणियों में पृष्ठरज्जु नष्ट होकर उसके स्थान पर मेरुदंड विकसित होता है। इनका सिर पूर्ण रूप से विकसित होता है। मस्तिष्क करोटी में सुरक्षित होता है। अंतःकलका अंतःकंकाल कास्थिमय अथवा अस्थिमय होता है। कुछ समपृष्ठरज्जु प्राणी जबड़े रहित होते हैं तो कुछ प्राणियों को जबड़े होते हैं।